इंडिया में काफी सारे जैपनिस ड्रामा हिंदी में रिलीज हो रहे हैं और पब्लिक के बीच में काफी ज्यादा पॉपलेर टीवी हासिल कर रहे हैं वहीं नेट्फिक्स पर ऐसा ही एक निया शो रिलीज हुआ है जिसका नाम है यू यू हकुशो जिसकी विलहाल के लिए IMDb रेटिंग 7.6 चल रही है और अगर हम बात करें इसके टोटल एपिसोड के बारे में तो इसमें सिर्फ पांची एपिसोड हैं जिनकी लेंद 40-50 मिनट के बीच बीच में है और ये वेब सीरीज आपको नेट्फिक्स पे हिंदी लेंगविज में देखने को मिल जाएगी कैसी है ये नेट्फिस द्वारा बनाएगी एक एनिमी एडेप्टेशन वेब सीरीज सब दाएंग आपको इस वीडियो में तो जानने के लिए वीडियो को प्लीज पूरा देखें और अगर वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करके जरू जाना तो चली बिना टाइम वेस्ट किये वीडियो को शुरू करते हैं सबसे पहले बात कर रहते हैं इस शो की स्टोरी के बारे में इसमें कहानी है कि लड़के की जिसका नाम है उरामेश्ट अब एक दिन वो एक बच्चे को बचाते बचाते उसकी मौत हो जाती है मरने के बाद भी उसकी कहानी खतम नहीं होती उसे जीने का एक और मौका मिलता है लेकिन बदले में उसे एक मिशन पूरा करना है और वो मिशन है इनसानों को मौन्स्टर से बचाना मौन्स्टर और इनसानों की दुनिया भले ही अलग अलग है लेकिन एक गलती से दोनों दुनिया में होल हो चुका आती हैं यही सब कुछ आपको इस बैप सीरीज में देखने को मिलेगा अगर हम बात करें इस शो की डबिंग के बारे में तो डबिंग नो डाउट बहुत ही बढ़ी है, नेट्फिलिक्स के दोरा काफी बढ़िया डबिंग की जाती है, अगर हम बात करें इसकी स्टोरी के बारे में, वैप सिरीज की स्टोरी बहुत ही बढ़िया है, इस बैप सिरीज में यूस किया गया, कैमरा बर्क आपको बहुत पसंद अगर आप एक्शन मुविज एक्शन बैप सिरीज देखना पसंद करते हो, ये बैप सिरीज आपके लिए ही है, वहीं आपको इस बैप सिरीज में काफी बढ़िया डायलोक्स और कोमेडी देखने को मिलेगी, जहां पे आप हसने पे मजबूर हो जाओगे, इस शो की एक औ और कहां से आजाते हैं, जो भी यहां पे बताया नहीं गया है, वो थोड़ी सी नेगटिव यहां पे हो सकते हैं, लेकिन इतनी भी बड़ी नेगटिव नहीं है, बाकी ये शो उन लोगों के लिए है, जो लोग फैंटेसी और अडवेंचर बैप सिरीज देखना पसंद करत हैं, अगर हम बात करें इसके VFX के बारे में, VFX भी थोड़ा सा और बढ़िया हो सकता था, लेकिन वो भी बढ़िया है, वह यहां अगर हम बात करें, ये बैप सिरीज, ये शो आप अपनी फैमिली के साथ देख सकते हो, और ये आपको नेट्फिलिस पे हिंदी लैगूज म में तब तक के लिए, थैंक यू